हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये घटना चक्र साइंस का डिस्कशन है। हम लोग बायोलॉजी को DISCUSS करें। बायोलॉजी में आज का टॉपिक है पादप कार्यकी। पादप कार्यकी में सबसे पहले प्रकाश संश्लेषण के बारे में DISCUSS करेंगे और इसके बाद इस पर आधारित अब तक जितने भी प्रश्न पूछे गए उन सभी प्रश्नों को एनालिसिस भी करेंगे। डिस्कशन को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि इसका पीडीएफ अवेलेबल है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel, Telegram quiz group या चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पर इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को अपडेट कर दिया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रकाश संश्लेषण काफी महत्वपूर्ण टॉपिक है, यहां से अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इसको एक से दो बार रिवाइज कर लीजिएगा। प्रकाश संश्लेषण, Photosynthesis. प्रकाश संश्लेषण वह क्रिया है जिसमें पौधों के हरे भाग, पौधों के जो हरे भाग होते हैं, सूर्य से प्रकाश ऊर्जा को ग्रहण करके वायु से ली गई कार्बन डाइऑक्साइड और मृदा से शोषित जल के द्वारा कार्बोहाइड्रेट्स का निर्माण करते हैं। सूर्य से प्रकाश ऊर्जा को ग्रहण करते हैं, वायु से कार्बन डाइऑक्साइड और मृदा से जल के प्रयोग के द्वारा कार्बोहाइड्रेट्स का पेड़ पौधे जो है निर्माण करते हैं और ऑक्सीजन को उप उत्पाद के रूप में जो है बाई प्रोडक्ट के रूप में बाहर निकालते हैं। प्रकाश संश्लेषण की संपूर्ण क्रिया को निम्नलिखित अभिक्रिया के द्वारा जो है प्रदर्शित किया जा सकता है। CO2, H2O प्रकाश के साथ जो है पर्णहरिम यानी जो chlorophyll होता है, जो पेड़ पौधे जो हरे होते हैं, इन हरे भागों के द्वारा प्रकाश ऊर्जा को अवशोषित करके कार्बन डाइऑक्साइड और जल के साथ क्या तो C six H बारह O six plus H two O plus O two का निर्माण करते हैं। पृथ्वी पर कुल प्रकाश संश्लेषण का लगभग 90% भाग जलीय पौधों व शैवालों के द्वारा होता है और इसमें लगभग 80 से 85% भाग समुद्र में मुख्यतः शैवालों के द्वारा और शेष जो है 5 से 10% भाग नदी, तालाब आदि में होता है। पौधों की प्रकाश संश्लेषण की क्रिया से उत्पन्न समस्त ऑक्सीजन जल से प्राप्त होती है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा हरे पौधे भोज्य पदार्थों यानी कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं और इस क्रिया में पौधे प्राकृतिक रूप से, याद रखिएगा, पौधे प्राकृतिक रूप से सूर्य के प्रकाश से ही ऊर्जा जो है ग्रहण करते हैं, एनर्जी को ग्रहण करते हैं। किंतु समुद्रीय शैवाल चंद्रमा के प्रकाश में भी यह क्रिया करते हैं तथा विद्युत प्रकाश में भी पौधों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है।
प्रकाश अवशोषित करने वाले अणुओं को प्रकाश संश्लेषी वर्णक कहते हैं, जो क्लोरोप्लास्ट यानी हरित लवक के ग्रेना भाग में पाए जाते हैं। ये मुख्यतः नीला, बैंगनी, लाल और नारंगी किरणों का अवशोषण करते हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया क्लोरोप्लास्ट नामक कोशिकांग में संपन्न होती है। क्लोरोप्लास्ट में हरे रंग का वर्णक chlorophyll पाया जाता है। मैग्नीशियम chlorophyll का प्रमुख तत्व है। तो प्रश्न पूछा जाता है कि chlorophyll का प्रमुख तत्व कौन सा है, या पौधे जो होते हैं हरे क्यों होते हैं, पौधों की जो पत्तियां हैं हरे का कारण क्या है, तो उसमें chlorophyll होता है जिसके कारण पौधों की पत्तियां जो होते हैं वो हरे होते हैं। याद रखिएगा। प्रकाश, तापक्रम, कार्बन डाइऑक्साइड और जल, ये प्रकाश संश्लेषण क्रिया को नियंत्रित करने वाले ये बाह्य फैक्टर हैं, आ, मतलब कि बाह्य कारक हैं। कौन कौन से? तो प्रकाश है, तापक्रम है यानी टेम्परेचर, CO2 और H2O, ये सभी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को नियंत्रित करने वाले बाह्य कारक हैं। प्रकाश संश्लेषण पर प्रकाश संश्लेषण पर प्रकाश का प्रभाव तीन प्रकार से होता है। यह प्रखरता, प्रकाश का प्रकार तथा उसके अंतराल तीनों से प्रभावित होता है। दुर्बल प्रखरता के प्रकाश में संभवतः पर्णरंध्रों के न खुलने से तथा गैसीय विसरण बहुत धीमी दर से होने के कारण प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होती है। जैसे जैसे प्रकाश की तीव्रता बढ़ती है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया आरंभ हो जाती है और गति प्राप्त करती है। विभिन्न तरंग दैर्ध्यों के प्रभाव के संबंध में अधिकतम प्रकाश संश्लेषण लाल प्रकाश में, द्वितीय अधिकतम नीले प्रकाश में पाया जाता है। हालांकि पर्णहरित लाल प्रकाश के अपेक्षा नीला प्रकाश अधिक अवशोषित करता है, लेकिन प्रकाश संश्लेषण में सर्वाधिक प्रयोग लाल प्रकाश का ही होता है। बैंगनी रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे कम और आवृत्ति सबसे अधिक, जबकि लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक और आवृत्ति न्यूनतम होती है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में हरे पौधे प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरित कर देते हैं, जो कि पौधों में कार्बनिक पदार्थों के रूप में संचित हो जाती है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया दो चरणों में संपन्न होती है। पहले चरण में प्रकाश पर निर्भर प्रतिक्रियाओं के द्वारा प्रकाश ऊर्जा एटीपी और एनएडीपीएच के ऊर्जा संचित करने वाले अणुओं के निर्माण में प्रयुक्त होती है। दूसरे चरण में प्रकाश से स्वतंत्र प्रतिक्रियाओं के द्वारा इन उत्पादों का प्रयोग कार्बन डाइऑक्साइड के संग्रहण और न्यूनीकरण में किया जाता है। क्लोरेला क्लोरोफाइटा से संबंधित एक कोशिकीय हरित शैवाल की एक प्रजाति है जो सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलने के लिए जो है क्लोरो क्लोरेला की दक्षता सर्वाधिक आठ प्रतिशत होती है। तो सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलने की क्लोरेला की जो दक्षता होती है, एफिशिएंसी होती है, वो सर्वाधिक होती है, आठ प्रतिशत होती है।
इस पर आधारित पहला प्रश्न पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा chlorophyll का घटक नहीं है? chlorophyll का घटक कौन सा नहीं है? ऑप्शन है कैल्शियम, कार्बन, मैग्नीशियम, हाइड्रोजन, उपयुक्त में से कोई नहीं या उपयुक्त में से एक से अधिक। तो देखिए chlorophyll का जो घटक नहीं है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा कैल्शियम। ठीक है, याद रखिएगा। इसके बारे में अगर बात करें तो देखिए पर्णहरित या chlorophyll एक प्रोटीन युक्त जटिल रासायनिक यौगिक है। यह वर्णक पत्तों के हरे रंग का कारण है। मैग्नीशियम chlorophyll का प्रमुख तत्व है। मैग्नीशियम का अतिरिक्त chlorophyll में कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन भी उपस्थित रहते हैं। सेकंड प्रश्न, पर्णहरित यानी chlorophyll में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पाया जाता है? chlorophyll में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पाया जाता है? तो आपको मालूम है सही जवाब हो जाएगा मैग्नीशियम, सी ऑप्शन। और थर्ड नंबर जो प्रश्न है, chlorophyll में पाया जाता है, chlorophyll में क्या पाया जाता है? तो सेम प्रश्न सेम जवाब आपको मालूम है, इसका सही जो ऑप्शन होगा क्या होगा? chlorophyll यानी पर्णहरित में जो पाया जाता है वो है आपका मैग्नीशियम, सी ऑप्शन। प्रकाश संश्लेषण का बाय प्रोडक्ट है यानी उप उत्पाद क्या है? प्रकाश संश्लेषण का उप उत्पाद है क्या है? शुरू में ही हम लोगों ने DISCUSS किया था, प्रकाश संश्लेषण का बाय प्रोडक्ट जो है वह है O2, बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब, ऑक्सीजन। Photosynthesis, Photosynthesis वह क्रिया है जिसमें पौधों के हरे भाग सूर्य से प्रकाश ऊर्जा को ग्रहण करके वायु से ली गई कार्बन डाइऑक्साइड और मृदा से जल के द्वारा जो है कार्बोहाइड्रेट्स का निर्माण करते हैं और ऑक्सीजन को बाय प्रोडक्ट के रूप में बाहर निकालते हैं, रिलीज करते हैं। प्रकाश संश्लेषण की संपूर्ण क्रिया को निम्नलिखित अभिक्रिया के द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता है। तो आप देख सकते हैं CO2 H2O प्रकाश के, प्रकाश ऊर्जा की उपस्थिति में पर्णहरिम के साथ सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स एच टू ओ और सी ओ टू का निर्माण होता है। फाइव नंबर है, हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में क्या होता है? हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में होता है, क्या होता है? तो याद रखिएगा कार्बन डाइऑक्साइड लेना और ऑक्सीजन छोड़ना, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। सिक्स नंबर है, ग्लूकोज का सूत्र है, ग्लूकोज का सूत्र है, इनमें से ग्लूकोज का कौन सा सूत्र है?
तो सही जवाब हो जाएगा सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स। ग्लूकोज एक सरल कार्बोहाइड्रेट है, इसका रासायनिक सूत्र सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स है। यह जल, एसिटिक अम्ल तथा कई अन्य विलायकों में घुलनशील होता है। यह स्वाद में मीठा होता है। प्रकाश संश्लेषण में पौधों के द्वारा निम्न में से कौन सी गैस उपयोग की जाती है? प्रकाश संश्लेषण में पौधों के द्वारा निम्न में से कौन सी गैस उपयोग की जाती है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। वनस्पति कोशिकाओं के द्वारा प्रकाशीय ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करने की क्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। प्रकाश प्रकाश संश्लेषण वह क्रिया है, वह प्रक्रिया है जिसमें पौधे अपने हरे रंग वाले अंगों जैसे पत्ती के द्वारा सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में वायु से कार्बन डाइऑक्साइड, भूमि से जल लेकर जटिल कार्बनिक खाद्य पदार्थ जैसे कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं, ऑक्सीजन गैस बाहर निकालते हैं। जल, CO2, सूर्य का प्रकाश तथा chlorophyll प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक अवयव हैं। प्रश्न संख्या एट, प्रकाश संश्लेषण के दौरान हरे पौधे क्या अवशोषित करते हैं? प्रकाश प्रकाश संश्लेषण के दौरान हरे पौधे अवशोषित करते हैं, क्या अवशोषित करते हैं? तो याद रखिएगा, बताइए, सही ऑप्शन है डी ऑप्शन CO2। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, निम्नलिखित गैसों में से कौन प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के लिए आवश्यक है? निम्नलिखित गैसों में से कौन प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के लिए आवश्यक है? तो सही जवाब है CO2, B option. प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के लिए निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति आवश्यक नहीं है? प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के लिए निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति आवश्यक नहीं है? सही जवाब है ऑक्सीजन, बी ऑप्शन। ऑक्सीजन जो प्रकाश संश्लेषण से उत्पन्न होती है आती है कहां से? ऑक्सीजन जो प्रकाश संश्लेषण से उत्पन्न होती है आती है कहां से? तो सही जवाब है जल से, ऑप्शन ए। पौधों की प्रकाश संश्लेषण की क्रियाओं से निकली समस्त ऑक्सीजन जल से प्राप्त होती है। बारह नंबर है, पौधों के द्वारा ली गई विकिरण ऊर्जा निम्न परिणाम देती है। पौधों के द्वारा ली गई विकिरण ऊर्जा निम्न परिणाम देती है। सही जवाब है जल का प्रकाश अपघटन, ए ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। पौधों के द्वारा ली गई विकिरण ऊर्जा रेडिएंट एनर्जी का परिणाम जल का प्रकाशकीय अपघटन होता है, जिसमें जल के अणु टूटकर हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन गैस बनाते हैं और इसमें H two ion electron वाहक का कार्य करता है। जल का प्रकाशीय अपघटन प्रकाश कर्म में संपन्न होता है।
तेरह नंबर है, पृथ्वी पर अधिकांश ऑक्सीजन उत्पादित होती है। पृथ्वी पर अधिकांश ऑक्सीजन उत्पादित होती है कैसे? तो याद रखिएगा शैवालों से। पृथ्वी पर कुल प्रकाश संश्लेषण का लगभग 90 प्रतिशत भाग जलीय पौधे और शैवालों के द्वारा होता है। इसमें लगभग 80 से 85 प्रतिशत भाग समुद्रों में यानी प्रमुख रूप से शैवालों के द्वारा और शेष 5 से 10 प्रतिशत भाग नदी, तालाब आदि में होता है। हरे पौधों के द्वारा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में CO2 का अवशोषण और कार्बोहाइड्रेट तथा, तथा O2 का उत्पादन होता है। चौदह नंबर है, प्रकाश संश्लेषण होता है। प्रकाश संश्लेषण कब होता है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत बार पूछा गया है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा प्रकाश संश्लेषण होता है। कब होता है? याद रखिएगा प्रकाश संश्लेषण दिन और रात्रि दोनों में होता है, दिन में अथवा रात्रि में, सी ऑप्शन। प्रकाश संश्लेषण या Photosynthesis हरे पौधों में होने वाली एक प्रक्रिया है जिसमें वे भोजन या भोज्य पदार्थों का निर्माण करते हैं। इस क्रिया में प्रकाश ही ऊर्जा प्रदान करता है। प्राकृतिक रूप से पौधे सूर्य के प्रकाश से ही ऊर्जा ग्रहण करते हैं, लेकिन समुद्री शैवाल चंद्रमा के प्रकाश में भी यह क्रिया करते हैं। विद्युत प्रकाश में भी पौधों में प्रकाश संश्लेषण की क्रियाएं संपन्न होती है। पंद्रह नंबर है, पौधे व पेड़ का खाना तैयार करने की जो प्रक्रिया है वो क्या कहलाती है? बताइए, पौधे व पेड़ का खाना तैयार करने की जो प्रक्रिया, उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और इजी, मतलब बहुत सारा आ, कह सकते हैं इसमें ऐसा क्वेश्चन है जो कि जुबानी याद होनी चाहिए, सरल क्वेश्चन है, आसान सा क्वेश्चन है। पौधे व पेड़ पौधे जो आ, खाना अपना तैयार करते हैं उस प्रक्रिया को कहते हैं Photosynthesis, याद रखिएगा डी ऑप्शन। और सोलह नंबर है, वह क्रिया जिसके द्वारा पौधे अपना भोजन तैयार करते हैं कहलाती है, क्या कहलाती है? सेम प्रश्न सेम जवाब। वह क्रिया जिसके द्वारा पौधे अपना भोजन तैयार करते हैं इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इस प्रक्रिया को कहते हैं प्रकाश संश्लेषण, Photosynthesis. आप लोग कमेंट बहुत कम करते हैं, प्लीज कमेंट किया करिए, कहीं भी कोई भी डाउट हो कमेंट कीजिए। प्रकाश संश्लेषण होता है, किसमें प्रकाश संश्लेषण होता है? सत्रह नंबर जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि प्रकाश संश्लेषण होता है, किसमें प्रकाश संश्लेषण होता है, कमेंट करके बताइए। तो ये आपने शुरू में ही सुना होगा क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट नामक कोशिकांग में जैव रासायनिक क्रिया प्रकाश, प्रकाश संश्लेषण संपन्न होती है। क्लोरोप्लास्ट में हरे रंग का वर्णक chlorophyll पाया जाता है, पर्णहरिम पाया जाता है। तो प्रकाश संश्लेषण कहां पर होता है? याद रखिएगा क्लोरोप्लास्ट में, यानी सी ऑप्शन, सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब।
इसके बाद 18 नंबर है, प्रकाश के निम्नलिखित प्रकारों में से किनका पौधों के द्वारा तीव्र अवशोषण होता है? प्रकाश के निम्नलिखित प्रकारों में से किनका पौधों के द्वारा तीव्र अवशोषण होता है? तो याद रखिएगा नीला और लाल, बी ऑप्शन इसका सही जवाब है। देखिए पौधे chlorophyll नामक वर्णक की सहायता से सूर्य के प्रकाश एवं कार्बन डाइऑक्साइड की उपस्थिति में अपना भोजन को तैयार करते हैं। इस प्रक्रिया को ही प्रकाश संश्लेषण या Photosynthesis कहते हैं। chlorophyll का रंग हरा होता है, लेकिन यह सूर्य के विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम में उपस्थित नीले और लाल रंग का अवशोषण तीव्रता से करता है। याद रखिएगा, नीला और लाल रंग का। 19 नंबर है, प्रकाश संश्लेषण के लिए सर्वाधिक क्रियाशील प्रकाश कौन सा है? प्रकाश संश्लेषण के लिए सर्वाधिक क्रियाशील जो प्रकाश है वो कौन सा है? तो आपको मालूम है इसका सही जवाब क्या होगा। प्रकाश संश्लेषण के लिए सर्वाधिक क्रियाशील जो प्रकाश है वह है बी ऑप्शन, यानी लाल प्रकाश। पाल देखिए लाल प्रकाश जो है, प्रकाश संश्लेषण पर प्रकाश का प्रभाव तीन प्रकार से होता है। यह प्रखरता, क्वालिटी यानी प्रकार का, प्रकाश का प्रकार या उसके अंतराल यानी ड्यूरेशन, तीनों से प्रभावित होता है। इंटेंसिटी, क्वालिटी, ड्यूरेशन तीनों से प्रभावित होता है। दुर्बल प्रखरता के प्रकाश में संभवतः पर्णरंध्रों के न खुलने से तथा गैसीय विसरण बहुत धीमी दर से होने के कारण प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होती है। जैसे जैसे प्रकाश की तीव्रता बढ़ती है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया आरंभ हो जाती है, गति तथा गति प्राप्त होती है या प्राप्त करती है। विभिन्न तरंग दैर्ध्यों के प्रभाव के संबंध में अधिकतम प्रकाश संश्लेषण लाल प्रकाश यानी तरंग दैर्ध्य 650 नैनोमीटर में, द्वितीय अधिकतम नीले प्रकाश तरंग दैर्ध्य 475 नैनोमीटर में पाया जाता है। हालांकि पर्णहरित लाल प्रकाश की अपेक्षा नीला प्रकाश अधिक अवशोषित करता है, परंतु प्रकाश संश्लेषण में सर्वाधिक प्रयोग लाल प्रकाश का ही होता है। प्रश्न संख्या 20, प्रकाश संश्लेषण में कौन सा प्रकाश सबसे अधिक प्रभावकारी होता है? प्रकाश संश्लेषण में कौन सा प्रकाश सबसे अधिक प्रभावकारी होता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा, बताइए, सही जवाब है लाल, लाल प्रकाश, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। 21 है, प्रकाश संश्लेषण में सूर्य के प्रकाश की कौन सी रश्मियों का पर्णहरित के द्वारा सर्वाधिक उपयोग किया जाता है? बताइए। प्रकाश संश्लेषण में सूर्य के प्रकाश की कौन सी रश्मियों का पर्णहरित के द्वारा सर्वाधिक उपयोग किया जाता है? तो सही जवाब है लाल। कृत्रिम प्रकाश, बताइए, 22 नंबर प्रश्न है, कृत्रिम प्रकाश क्या है, क्या हो सकता है इसमें?
कृत्रिम प्रकाश प्रकाश संश्लेषण का कारण हो सकता है, यानी सी ऑप्शन। सूर्य का प्रकाश प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक है। बल्ब आदि के तीव्र कृत्रिम प्रकाश में भी बल्ब बल्ब आदि के तीव्र कृत्रिम प्रकाश में भी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है। तेईस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित ऊर्जा रूपांतरणों में से किसके द्वारा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया संपादित होती है? निम्नलिखित ऊर्जा रूपांतरणों में से किसके द्वारा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया संपादित होती है? सही जवाब है प्रकाश से रासायनिक ऊर्जा, ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा। प्रकाश संश्लेषण एकमात्र ऐसी जैविक क्रिया, जैविक प्रक्रिया या क्रिया है जिसमें अत्यधिक मात्रा में सूर्य के प्रकाश की ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदला जाता है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया का रासायनिक जो समीकरण है CO2 plus H two O प्रकाश पर्णहरिम की उपस्थिति में C six C six H बारह ओ सिक्स ग्लूकोज, जल और ऑक्सीजन का निर्माण होता है, जहां CO two carbon dioxide है, जल एच टू ओ है और कार्बोहाइड्रेट यानी ग्लूकोज सी बारह एच सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स है और ओ टू ऑक्सीजन है। चौबीस नंबर है, प्रकाश संश्लेषण के प्रक्रिया में एटीपी के कितने अणु ग्लूकोज के प्रत्येक अणु के संश्लेषण में शामिल रहते हैं? प्रकाश संश्लेषण के प्रक्रिया में एटीपी के कितने अणु ग्लूकोज के प्रत्येक अणु के संश्लेषण में शामिल रहते हैं? तो याद रखिएगा 18 बी ऑप्शन। इसके बारे में अगर बात करें, प्रकाश संश्लेषण के प्रक्रिया के दौरान ग्लूकोज के प्रत्येक अणु के संश्लेषण में एटीपी के 18 अणु शामिल होते हैं। 25 नंबर है, सौर ऊर्जा एटीपी में बदलती है। सौर ऊर्जा एटीपी में बदलती है किसमें? तो क्लोरोप्लास्ट में। क्लोरोप्लास्ट में सौर ऊर्जा एटीपी में बदलती है। क्लोरोप्लास्ट एक पादप कोशिकांग है जिसमें पर्णहरित या chlorophyll नामक एक प्रोटीन युक्त जटिल रासायनिक यौगिक जो है पाया जाता है। यह वर्णक पत्तों के हरे रंग का कारण होता है। 26 नंबर, प्रकाश ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरण निम्नवत होता है। प्रकाश ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरण निम्नवत होता है, किसके द्वारा होता है? तो याद रखिएगा प्रकाश संश्लेषण के द्वारा। प्रकाश संश्लेषण यानी Photosynthesis के क्रिया में हरे पौधे प्रकाश के ऊर्जा को, light energy को chemical energy में रूपांतरित कर देते हैं, यानी प्रकाश की ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में ट्रांसफॉर्म कर देते हैं, बदल देते हैं, जो कि पौधों में कार्बनिक पदार्थ के रूप में संचित हो जाती है। इन्हीं कार्बनिक पदार्थों के द्वारा जंतु और पौधों का पालन पोषण होता है। 27 नंबर है, हरे पौधों के द्वारा प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में प्रयुक्त सौर ऊर्जा का रूपांतरण किस रूप में होता है?
हरे पौधों के द्वारा प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में प्रयुक्त सौर ऊर्जा का रूपांतरण किस रूप में होता है? कमेंट कीजिए, बताइए सही जवाब क्या होगा। याद रखिएगा, हरे पौधे के द्वारा प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में प्रयुक्त सौर ऊर्जा का रूपांतरण रासायनिक ऊर्जा में होता है। ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा। 28 नंबर है, प्रकाश संश्लेषण में क्या आ, मतलब किससे किसमें परिवर्तन होता है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान? देखिए अगर बात करें तो प्रकाश संश्लेषण में सौर ऊर्जा स्थितित ऊर्जा में परिवर्तित होता है। प्रकाश संश्लेषण के दौरान सौर ऊर्जा स्थितित ऊर्जा में परिवर्तित होता है, यानी सी ऑप्शन इसका सही जवाब हो जाएगा। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में सौर ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरण होता है। चूंकि रासायनिक ऊर्जा स्टोर्ड होती है यानी संग्रहित होती है, और यह स्थितित ऊर्जा का एक रूप है, पोटेंशियल एनर्जी का एक ये रूप है। इसके बाद 29 नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रक्रम प्रकाश संश्लेषण में सम्मिलित है? निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रक्रम प्रकाश संश्लेषण में सम्मिलित है? ऑप्शन ए, स्थितिज ऊर्जा मुक्त होकर पर्याप्तम ऊर्जा बन जाती है। दूसरा, पर्याप्तम ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तित होती है और संचित हो जाती है। तीसरा, भोजन ऑक्सीकृत होकर कार्बन डाइऑक्साइड और जल मुक्त करता है। और चौथा, ऑक्सीजन ली जाती है तथा कार्बन डाइऑक्साइड और जल वाष्प बाहर निकलते हैं। यानी इनमें से जो सही जवाब हो जाएगा, इनमें से जो प्रकाश संश्लेषण में जो सम्मिलित है वो है बी ऑप्शन, पर्याप्तम ऊर्जा स्थिति ऊर्जा में परिवर्तित होती है और संचित हो जाती है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया मुख्यतः पौधों में संपन्न होती है, जिसके द्वारा सूर्य के प्रकाश को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है। याद रखिएगा, यह ऊर्जा बाद में पौधों की विभिन्न क्रियाओं में प्रयुक्त होती है। इस रासायनिक ऊर्जा को इस रासायनिक ऊर्जा का संचयन कार्बोहाइड्रेट अणुओं यानी शर्करा के रूप में होता है, जिनका संश्लेषण कार्बन डाइऑक्साइड और जल के सहायता से किया जाता है। रासायनिक ऊर्जा का एक प्रकार की स्थितिज ऊर्जा है जो परमाणुओं और अणुओं के बॉन्ड्स में संचित होती है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया दो चरणों में संपन्न होती है। पहले चरण में प्रकाश पर निर्भर प्रतिक्रियाओं के द्वारा प्रकाश की ऊर्जा एटीपी और एनएडीपीएच से या एनएडीपीएच के ऊर्जा संचित करने वाले अणुओं के निर्माण में प्रयुक्त होती है। दूसरे चरण में प्रकाश से स्वतंत्र प्रतिक्रियाओं के द्वारा इन उत्पादों का प्रयोग कार्बन डाइऑक्साइड के संग्रहण और न्यूनीकरण में किया जाता है। तीस नंबर है, निम्नलिखित में से कौन अधिकतम कुशलतापूर्वक सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है? निम्नलिखित में से कौन अधिकतम कुशलतापूर्वक सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है? वह आपका क्लोरेला, ऑप्शन ए क्लोरेला।
क्लोरेला अधिक से अधिक कुशलतापूर्वक सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। क्लोरेला क्लोरोफाइटा से संबंधित एक कोशिकीय हरित शैवाल की एक प्रजाति है। सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलने की क्लोरेला की दक्षता सर्वाधिक आठ परसेंट है। थर्टी वन, निम्न में से कौन सा पौधों की जड़ों का कार्य नहीं है? निम्न में से कौन सा पौधों की जड़ों का कार्य नहीं है? इसका सही जवाब क्या होगा कमेंट में बताइए, काफी महत्वपूर्ण सवाल है। इसका सही जवाब हो जाएगा प्रकाश संश्लेषण, ऑप्शन ए। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। इसके बारे में अगर बात करें तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पत्तियों में होती है, पौधों की पत्तियों में, और पौधों के पत्तियों में ही chlorophyll जो है मौजूद रहता है, यानी इन्हीं के कारण पौधों की पत्तियां हरी होती है। प्रकाश संश्लेषण की जो दर है पत्तियों में उपस्थित स्टोमेटा की संख्या और उसके बंद और खुलने के समय पर निर्भर करती है। इसके अलावा पत्ती की कोशिकाओं में क्लोरोप्लास्ट की व्यवस्था भी प्रकाश संश्लेषण के दर को प्रभावित करती है। थर्टी टू है, अधोलिखित में से कौन सा पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को नहीं बढ़ाता है? पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को इनमें से कौन नहीं बढ़ाता है? इसका सही जवाब हो जाएगा प्रकाश संश्लेषण, बी ऑप्शन। वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड गैस श्वसन, दहन, किण्वन, विघटन आदि क्रियाओं के द्वारा मुक्त होती है। स्थलीय पौधे इसे सीधे ही वायु से ग्रहण कर लेते हैं। हरे पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते समय इस गैस को ग्रहण करके कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं। थर्टी थ्री है, रात के समय सलाह दी जाती है कि पेड़ के नीचे न सोएं क्योंकि पेड़ क्या करता है? रात के समय सलाह दी जाती है कि पेड़ पौधों के नीचे अक्सर जो है नहीं सोना चाहिए, क्योंकि पेड़ जो होते हैं, याद रखिएगा, रात के समय कार्बन डाइ-, कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ते हैं, सी ऑप्शन, और दिन में इसके विपरीत ऑक्सीजन को छोड़ते हैं। दिन में सूर्य की प्रकाश की उपस्थिति में पौधे श्वसन क्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करते हैं और ऑक्सीजन को छोड़ते हैं, लेकिन रात में ठीक इसके विपरीत होता है, ऑक्सीकरण ये ग्रहण करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को ये मुक्त करते हैं। इस प्रकार रात में पेड़ के नीचे कार्बन डाइऑक्साइड अधिक हो जाती है, घुटन महसूस होती है, इसीलिए रात के समय पेड़ के नीचे नहीं सोना चाहिए। चौंतीस नंबर, रात्रि में पेड़ के नीचे सोना हानिकारक है क्योंकि पेड़ छोड़ते हैं। रात के समय पेड़ पौधों के नीचे सोना काफी हानिकारक होता है क्योंकि रात के समय पेड़ पौधे क्या छोड़ते हैं, कौन सी गैस छोड़ते हैं? तो याद रखिएगा इसका सही जवाब हो जाएगा, कुछ ही सेकंड पहले हम लोगों ने डिस्कस किया है, कमेंट कीजिए।
आप ही लोग से कह रहे हैं कमेंट कीजिए, बताइए सही जवाब क्या होगा। सही जवाब है कार्बन डाइऑक्साइड, बी ऑप्शन। आप लोग कमेंट बहुत कम करते हैं, लेजीपन है आप लोगों में। रात्रि में पेड़ों के नीचे सोना जो है, स्लीपिंग हानिकारक है, क्योंकि पेड़ पौधे रात्रि में श्वसन क्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड का परित्याग करते हैं और दिन में इस गैस का प्रयोग प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में करते हैं, जिससे वातावरण शुद्ध बना रहता है। यानी कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित करते हैं और ऑक्सीजन को रिलीज करते हैं। पैंतीस नंबर है, सूर्य के प्रकाश के अदृश्य भाग से प्रकाश संश्लेषण किया जाता है किसके द्वारा? सूर्य के प्रकाश के अदृश्य भाग से प्रकाश संश्लेषण किया जाता है किसके द्वारा किया जाता है? तो याद रखिएगा बैक्टीरिया के द्वारा, कुछ बैक्टीरिया के द्वारा। गहरे समुद्र में सतह से 400 से 8000 फीट तक की गहराई में पाए जाने वाले जीवाणु जैसे ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया और रक्त विकिरण के प्रयोग के द्वारा प्रकाश संश्लेषण कर ऊर्जा उत्पन्न करते हैं। इसी के साथ आज का जो सेशन है समाप्त करते हैं। नेक्स्ट सेशन में पादप पोषण के बारे में डिस्कस करेंगे। आप अपना प्रतिक्रिया देते रहिए, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। जिन लोगों ने Telegram channel, Telegram quiz group, Facebook page, Instagram को ज्वाइन नहीं किया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। किसी भी प्रश्न, किसी भी टॉपिक में कोई भी डाउट हो, आप हमारे साथ कन्वर्सेशन कर सकते हैं या कमेंट कर सकते हैं। कन्वर्सेशन के लिए फेसबुक पेज पर जाइए, वहां पे मैसेज का ऑप्शन है, या आप इंस्टाग्राम पे जाइए, वहां भी आप पर्सनली मैसेज करके अपने डाउट को पूरा कर सकते हैं, खत्म कर सकते हैं। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।